तो यहाँ पर HP ने अपने लाइडन अप में एड़ कर दिये हैं अपने नई सीरीज ओफ राइजन पावर्ड गेमिंग लैप्टॉप्स और हमेशाँ यह HP अपने गेमिंग लैप्टॉप्स को काफी ओवर प्राइस रखता है लेकिन इस बार HP ने काफी competitive pricing के साथ इन लैप्टॉप्स को लाँच किया है तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन सारे newly launched राइजन पावर्ड गेमिंग लैप्टॉप्स के बारे में तो अगर आप plan कर रहे हैं इन में लैप्टॉप बाय करने का तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए आप काफी मदद मिलेगी इन सारे variants में से अपने लिए एक ideal variant चूस करने में तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो यहां पर मैं पूरी कोशिश करूंगा कि यह वीडियो जितना हो सकते को उतना ज्यादा शॉर्ट एंड जिम्पल हो तो सबसे पहले उन फीचर से शुरुआत करते हैं जो कि आपको अक्रॉस ओल्डा लैप्टॉप स्टैंडर्ड मिलेंगे तो यहां पर सबसे पहली ची तक तो फॉल एस्टी डिस्प्ले आपको सभी विरेंट्स में मिलेगा और आपको यहां पर कूलिंग के लिए डूल फैंट सिस्टम मिलेगा जिस्से कि थर्मन कूलिंग इंप्रूव हो जाएगी और एयर फ्लो को मैक्सिमाइज करने के लिए यहां पर वाइड रियर कॉर् प्रोट मिलता है जिससे की 45 मिनिट की चार दिंग से आपका लैप्टोफ 50 परसेंट चार्ज हो जाएगा तो यह फीचर भी आपको सभी वेरेंट्स पर मिलता है और यहां पर विजुल को और अच्छा करने के लिए यहां पर आप 45 परसेंट का NTSC कलर स्पेस मिलता है और 250 इसकी ब्लती और साथ ही 141 पीपई की स्क्रीन मिलती है जिससे की आपका विशुल एक्स्पेरेंस बहुत अच्छा हो जाता है और अब बात कर लेते हैं यहां पर सबीवेरेंट्स की तो यहां पर आपको टोटल 6 वेरेंट्स देखने को मिलते हैं जिसमें से की चार राइज यहां पर आपको 3550H वाला आपे चार और एक मिलते हैं और छहां 2.1 GHz की और जो maximum boost clock है इस processor की वो है 3.7 GHz की और साथ ही में यह processor out of the box unlock नहीं मिलता है यानि कि यह processor आपको out of the box overclock नहीं मिलता है हला कि आप जब चाहे तो इस processor को overclock कर सकते हैं पर यहां पर अगर overclock के दोरान आपका processor damage होता है तो यहां पर जो product warranty रहती है वो इस damage को cover नहीं करती है तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा overclock करते समय 12NM के architecture पर यह processor based है और साथी में आपको यहां पर Veka 8 की inbuilt graphics मिलती है जो की काफी अच्छी है और यहां पर अगर Ryzen 7 वाले variant की बात करें तो यहां पर आपको Ryzen 7 का 3750H वाला प्रोसेसर मिलता है और इस प्रोसेसर की बात कर रहे तो यह भी mobile processor है और यहां पर आपको 4 cores मिलते हैं 8 threads मिलते हैं और 10 GPU cores मिलते हैं और साथी में base clock जो है वो है 2.3 GHz का और जो maximum boost clock है वो है 4 GHz का और साथी में यह प्रोसेसर भी आपको out of the box unlock नहीं मिलता है यानि कि यह out of the box overclock नहीं है और अगर आप चाहें तो इससे अपने मन मताबिक overclock कर सकते हैं पर यहां पर भी आपको ध्यार रखना होगा कि अगर कुछ damage होता है overclock के दौरान तो वो product warranty में cover नहीं होता है तो आपको इस बात का ध्यार रखना होगा है यह प्रोसेसर भी 12NM के वाले प्रोसेसर केवल 4-8 परसेंट फास्टर है तो अगर आपको बहुत बहुत टाइट है और फिर भी आप सोच रहें कि आपको यह बात भी ध्यान में रखना होगा तो अब यहां पर सभी वेरियंट की बात कर ले इस लेप्टॉप की तो यहां पर आपको जो बेस वेरियंट है वो आता है 50,000 का और इस 50,000 वाले वेरियंट में आपको मिलती है 8GB की RAM, 1TB की HDD, 128GB SSD और 3GB की graphics मिलती है जो कि GTX 1050 तो यहां पर जित्ते भी 50,000 के अंदर laptop आते हैं उन सब में आपको GTX 1050 का ही graphic card देखने को मिलता है 1650 देखने को नहीं मिलता है तो यहां पर कुछ बुरी बात नहीं है कि यह laptop अगर आपको 1050 ग्राफिक्स देता है लेकिन जो यहां पर आपक में कुछ बराई नहीं है क्योंकि यहां पर आपको राइजन 5 के साथ इन बिल्ट वेगा 8 की ग्राफिक्स मिलती है तो यह दोनों को मिलाकर आपको काफी अच्छी गेविंग पर्फोर्मेंस मिल जाएगी तो यहां पर एक 3GB कोई प्रॉब्लम नहीं है और साथी में जो एक सब्सक्राइब कर रहा है जो कि आपको कोई और ब्रैंड अपने लैप्टॉप में नहीं देता है तो अगर आपका बज़र्ट 50,000 तो आपको डेफिनेटली इसी लैप्टॉप की तरफ जाना जाहिए यह एक काफी आइडियल चोईस है और यह एक बहुत ही अच्छा वैली GTX 1050 का ग्राफिक कार्ड मिलता है तो यहां पर आपको सभी स्पैसिफिकेशन सेम मिलते हैं बस जो एक नई चीज एड़ हुई है वह है 256GB SSD तो अगर आपका बज़र्ट 50,000 है और आपको इस 256GB SSD में इंटरस्ट है तो आप डेफिनेटली 56,000 पर तक जाके यह वाला मिलती है और जो नई चीज इस बार आपको इस वेरेंट में देखने को मिल रही है वह है 4GB का 1650 वाला ग्राफिक कार्ड तो यहां पर यह काफी पावरफुल ग्राफिक कार्ड और इसी साल यह ग्राफिक कार्ड लॉंच हुआ है और मुस्ट आप लैप्टॉप्स आपको 55, 55,000-60,000 में यह ग्राफिक कार्ड दे देते हैं पर एक चीज जो बाकी ब्रैंड नहीं देते हैं वह है यहां पर 128GB के SSD तो HP नहीं यहां पर इस वेरेंट में बहुत अच्छा काम किया कि 1TB HDD की साथ 128GB SSD भी दिया है तो अकर आप 60,000 रुपीज में भी एक लैप्टॉप ल आना हो चुका है तो अगर आप 60,000 के बज़ेट में भी लैप्टाप घूंड रहें तो बैटर होगा कि आप इस वाले वेरेंट की तरफ जाईए चो कि आप 60,000 1.8GB की SSD 1TB की HDD और CTX 1650 का ग्राफिक कार्ड ओफर करता है और यहां पर अगले वेरेंट की तरफ बढ़े त बढ़ें तो आप उसको चोड़कर इस वेरेंट में आसकते जो कि आप पर करेकिर 65,000 रूपिज और रहां पर अगले वेरेंट की तरफ बढ़े तो यह हमारा राइजन 7 वाला वेरेंट जो को को कोश्ट करेगा 75,000 रूपीज तो 75,000 रूपीज में यह वेरेंट आपको बिलता है वो है राइजन 7 प्रोसेसर का तो अगर आपको इस राइजन 7 प्रोसेसर में इंटरस्ट है तो आप थोड़े से 10,000 रुपीज और एट कर सकते हैं और 75,000 रुपीज में आपको यह वाला वेरियंट मिल जाएगा और साथी में अगले वेरियंट की तरफ बढ़े जो साफी पावरफुल ग्राफिक काड़ है और यह ग्राफिक काड़ 60 fps प्लस की गेमिंग करने के कैपिबल है पर जो यहां पर दिक्कत है वो है कि आपको इस लैप्टॉप में के वाल 60 Hz की स्क्रीन मिलती है जो कि 85,000 के प्राइस टेक को जस्टिफाई नहीं करता है क्योंकि अ यहां पर आपको 1650 का ग्राफिक कार्ड मिलता है 4GB का और वहीं आपको 85,000 में 1660 Ti मिलता है वो भी 6GB का तो यहां पर यह ग्राफिक कार्ड 6GB 1660 Ti बहुत अच्छा है लेकिन जब आपकी लैप्टॉप की स्क्रीन 60 Hz से ज्यादा 60 fps से ज्यादा का फ्रेम डेट डेह नहीं आइंगे और यह ग्राफिक कार्ड आपको लिए काफी फायदा मंग रहेगा पर अगर आप एक एक एक्स्टरनल मॉनिटर करेंट नहीं करना चाहते आप इसी लैप्टॉप गेमिंग करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूं कि आप वह एच्पी का टॉप वाला वे काइब जरूर करें